प्रसिद्ध रंगकर्मी स्वर्गीय श्री भगवती शर्मा की स्मृति को समर्पित।
न हाथ एक शस्त्र हो, न साथ एक अस्त्र हो, न अन्न नीर वस्त्र हो।
हटो नहीं डटो वहीं, बढ़े चलो बढ़े चलो।
घटा घिरी अटूट हो, अधर में काल कूट हो, अमृत का वही घूट हो।
ये चलो मरे चलो, बढ़े चलो बढ़े चलो।
गगन उगलता आग हो, छिड़ा मरण का राग हो, लहू का अपने भाग हो।
अड़ो वहीं गड़ो वहीं, बढ़े चलो बढ़े चलो।
अशेष रक्त तोल दो, स्वतंत्रता का मोल दो, कड़ी युगों की खोल दो।
डरो नहीं मरो वहीं, बढ़े चलो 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 बढ़े चलो।
अरे होशियार हो जाओ, अरे फिरंगी आई है।
मेजर ईश्वरी प्रसाद, तुम्हारे इस tantya mama to hell with bloody, हमारा कैसा मामा, तुम्हारे इस टंट्या ने हमारा जीना हराम कर दिया है। कैसे कैसे पकड़ेगा हम इस ब्लडी टंट्या को?
Sir sir president sir, please हमको एक मौका और दो। हम कुछ गांव वालों को और पैसा देगा, फिर देखना वो लोग हमें पक्की खबर देगा और इस बार ऐसा जाल बिछाएगा कि ये tantya mama to hell with, मेरा कैसा मामा, ये टंट्या खंडवा जेल में ही दिखेगा। चलिए।
ये कहानी है एक ऐसे आदिवासी नायक की जिसने अंग्रेज हुकूमत के खिलाफ आदिवासियों के बीच जन चेतना जागृत की। मालवा और निमाड़ के ठेठ जनजातीय इलाकों में आजादी की लहर पैदा की, पराधीनता की बेड़ियों को काटने की हिम्मत की और हंसते हंसते फांसी के फंदे को गले लगा लिया। आजादी का परचम लहराने वाला वो नायक था टंट्या भील।
जिसे आज भी मालवा और निमाड़ के लोग टंट्या मामा कहते हैं और देवता की तरह पूजते हैं। अंग्रेज हुकूमत के लिए सिरदर्द बने टंट्या और उसके दोस्त दौलिया को जैसे तैसे पकड़ते हैं अंग्रेज सिपाही और खंडवा जेल में बंद कर देते हैं।
दोलिया, वो सिपाही इसी कोठरी में आ रहा है, तैयार रहना।
हाँ हाँ टंट्या, मैं तैयार हूं।
सुनो सुनो सुनो, पच्चीस हजार रुपए इनाम। देहातों में लूट खसोट, आगजनी और मारपीट करने वाला डाकू टंट्या भील खंडवा जेल से फरार हो गया है। उसे पकड़ने वाले को या उसका पता बताने वाले को इंदौर दरबार बीस हजार रुपए और अंग्रेज हुकूमत पच्चीस हजार रुपए इनाम देगी। सुनो सुनो सुनो।
जल्दी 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 टंट्या, तुम्हारे पीछे वो मेजर लगा है।
<laughs> अरे जसोदा, जिसे तेरे जैसी लुगाई मिले ना, उसे मौत भी नहीं हरा सकती।
अरे फिरंगी की औलाद, तुझे अपनी जान प्यारी है या नहीं? जरा देख पीछे।
अरे मेजर ईश्वरी प्रसाद, तुझसे कितनी बार कहा है, ईश्वर का प्रसाद होकर फिरंगी का साथ देता है। अब भी समझ जा, हमारे साथ आ जा, नहीं तो हमारी भारत माता तुझे गद्दारी का ऐसा प्रसाद देगी कि तू सारी जिंदगी रोता रह जाएगा, समझा? <laughs>
लो टंट्या, पकड़ लाए हम इस गद्दार हिम्मत पटेल को।
क्यों रे पटेल, अंग्रेज तेरे क्या भाईबंद हैं जो तू झूठी गवाही देकर मुझे पकड़वाना चाहता था, हैं? अच्छा, तो तुझे हंसी आ रही है, हैं? तो लिया, फिरंगियों के इस दोस्त को गोली मार दो और इसकी हवेली लूटकर सारा रुपया पैसा अनाज और कपड़े गरीबों में बांट दो। लेकिन ध्यान रहे, औरतों और बच्चों को कोई हाथ ना लगाए, समझे?
टंट्या को अंग्रेज यूं ही robinhood नहीं कहते थे। टंट्या जहां अंग्रेजों के मुखबिरों को सजा दे रहा था, वहीं भोले भाले आदिवासियों और उनके परिवारों के भरण पोषण और उनकी रक्षा का जिम्मा भी उठा रहा था।
अरे मोटू देख, वो जेलर और नायक इधर ही आ रहे हैं। ऐसा करते हैं, हम इनको पकड़ लेते हैं। टंट्या भी आता ही होगा।
अबे भाग के जाएगा कहाँ तू?
अच्छा, तो तू है नकली अंग्रेज। अरे तेरी टोपी पहनकर ही तो धोलिया जेल से भागा था। <laughs> आ धोलिया आ, मेरे जिगरी दोस्त, मेरे शेर, आ। धोलिया, लगता है मेजर ईश्वरी प्रसाद और रेजिडेंट ग्रिफिन अपने सिपाहियों के साथ आ रहे हैं। दुश्मनों से लड़ने के लिए तैयार हो जाओ।
मालवा के पठार से लेकर विंध्याचल पर्वत श्रेणी के गांव में और खंडवा से लेकर झाबुआ निमाड़ तक जितने अंग्रेज रेजिडेंट थे, उनका एक ही लक्ष्य था, टंट्या को पकड़ना। और टंट्या था कि अपनी बहादुरी के दम पर, अपने साथियों की ताकत पर और खबरें भेजने के अपने जोरदार नेटवर्क के चलते अंग्रेजों को नाकों चने चबवा रहा था।
मालवा निमाड़ के ग्रामीण अंचलों में बगावत की आग जोर पकड़ रही थी, लेकिन एक दिन एक दिन रेजिडेंट ग्रिफिन को पता चलता है कि टंट्या और उसकी पत्नी जसोदा खंडवा जा रहे हैं अपने भांजे से मिलने और कुछ हथियार खरीदने।
सर, ये टंट्या का भांजा अच्छा पकड़ में आ गया। इसकी जेब में ये चिट्ठी कैसी?
जल्दी पढ़ो, क्या क्या लिखा है इसमें?
सर, लिखा है, टंट्या मामा कल शाम पिताजी खंडवा जा रहे हैं और मुझे मालूम है आप भी वहां आ रहे हो। मेरे लिए मिठाई और खिलौने जरूर लाना।
<laughs> टंट्या, अब तेरा होगा पंटा ढाल और हमें मिलेगा वो क्या बोलता है, पुरस्कार। <laughs>
टंट्या, मुझे लगता है अब शायद अंग्रेज हुकूमत तुम्हारे खिलाफ कोई भयानक जाल बिछाने वाली है।
तोलिया, डर डर के सौ दिन जीने से तो अच्छा है शेर की तरह दस दिन जिए। हम जिएंगे तो आजाद और मरेंगे तो आजाद।
अशेष रक्त तोल दो, स्वतंत्रता का मोल दो, कड़ी युगों की खोल दो।
डरो नहीं मरो वहीं, बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो।
जल्दी करो जसोदा, पहुंच तो गए पर क्या करूं, मुझे मेरे भांजे की बहुत याद आ रही है। और हाँ, हथियार भी तो लेने हैं। अब जल्दी करो।
आज आया है शेर पकड़ में, अब कहां भागेगा टंट्या?
धोखा, मेरे साथ धोखा हुआ है। जसोदा तू भाग, जसोदा भाग, इन फिरंगियों को तो मैं संभालता हूं। तू भाग जसोदा, भाग जल्दी। जसोदा, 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 तूने मेरी जान बचाने में अपनी जान दे दी। तेरी मौत का बदला इन फिरंगियों से मैं जरूर लूंगा। नहीं छोड़ूंगा एक एक को, नहीं छोड़ूंगा।
टंट्या, छोड़ना मत इन फिरंगियों को।
दोलिया, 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 तुम लोगों ने हमें धोखे से पकड़कर मारा। अगर हिम्मत है तो मुझे आजाद करो, फिर देखो मैं तुमको कैसे खदेड़ता हूं। मेरे दोनों साथी मुझे छोड़कर चले गए, लेकिन चसोदा, दोलिया, तुम्हारा बलिदान बेकार नहीं जाएगा। उन भीलों को कोई फिरंगी बांध कर नहीं रख सकता, नहीं रख सकता बांध कर। होशियार अंग्रेजों, आज नहीं तो कल तुम्हें हमारा देश छोड़कर जाना ही होगा। तुम्हें हम बाहर निकाल कर दम लेंगे फिरंगियों, एक एक को खदेड़ देंगे, खदेड़ देंगे एक एक को।
बला से हमको लटकाए अगर सरकार फांसी से, लटकते आए अक्सर पैकरे ईसार फांसी से। लबे दम भी न खोली जालिमों ने हथकड़ी मेरी, तमन्ना थी कि करता मैं लिपट कर प्यार फांसी से। कभी ओ बेखबर तहरीक आज़ादी भी रुकती है, बड़ा करती है उसकी तेज़ी रफ्तार फांसी से। यहाँ तक सरफरोशाने वतन बढ़ जाएंगे कातिल, कि लटकाने पड़ेंगे नित तुझे दो चार फांसी से।
टंट्या मामा अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। tanytya mama जिंदाबाद, tantya mama जिंदाबाद, tantya mama जिंदाबाद, tantya mama अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे।
जटागिरी अटूट हो, अधर में काल कूट हो, अमृत का वही घूट हो।
ये चलो मरे चलो बड़े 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 चलो।